त्योहार, उत्सव और शादी विवाह के समारोह कई बार व्यक्ति के जीवन में एक ठहराव और सोचने समझने का तरीका सामने लेकर आते हैं। जब भी हम किसी त्यौहार के साथ में होते हैं तो वहाँ पूरे घर परिवार के साथ या फिर कुछ लोगों के समूह के साथ में खुद को बहुत हँसी खुशी के वातावरण के भीतर रखते हैं और त्यौहार से 15-20 दिन पहले ये सोचते हैं कि कोई नए कार्य की शुरुआत करनी है या एक यूनिक अप्रोच की ओर जाना है, तो हम दीपावली तक का इंतज़ार करते हैं। उसके बाद में ऐसे प्रिपरेशन को एक नई रंगत देने वाले होंगे। तो वहीं पर कोई विवाह समारोह भी जीवन के भीतर होता है तो हम ये सोच कर चलते हैं कि नौकरी पेशा जीवन में अभी कुछ फ्रस्ट्रेशंस चल रही है, चेंज की ओर जाना है, किंतु घर के इस विवाह को संपन्न होने देते हैं। उसके बाद में ऐसे विचार मन के भीतर लेकर आएंगे और उसी अवस्था में एक ठहराव आता है, उसी अवस्था में खुद से जुड़ने की एक प्रक्रिया भी सामने आती है। किंतु इससे उलट स्थितियां भी कई बार सामने होती है। जैसे ही त्योहार संपन्न होता है, हम अपने कार्य क्षेत्र की ओर होते हैं, एक अजीब तरीके की निराशा मन में आने लगती है। फिर से उसी कार्य की ओर जाना है जो लगातार चल रहा था, फिर से हम उसी क्षेत्र की तरफ हैं जहां बहुत ज़्यादा कंपटीशन है, यहाँ प्रत्येक व्यक्ति प्रतिद्वंदी है, यहाँ प्रत्येक व्यक्ति हमारे हर एक मूव के ऊपर बहुत अच्छे से नज़र रखे हुए है। मेरे घर में ऐसा नहीं है, इस त्यौहार के अंदर अलग वातावरण है। मैं अपने बचपन के दोस्तों के साथ में मिलता हूँ, उन सभी लोगों से चर्चाएं होती है जो जीवन से बहुत दूर हो चुके हैं, किंतु जीवन में त्यौहार आएंगे जाएंगे, शादी विवाह के समारोह आएंगे जाएंगे, उत्सव अपनी झलक दिखाएंगे, किंतु सबसे निश्चित नियम के साथ में कोई स्थिति चलती है तो वो है हमारा कर्म और कर्म क्षेत्र में खुद को झोंक कर रखना। जब हम वहां पर भी उसी आनंद को लगातार समाहित करके रखते हैं। आप देखिए कि त्योहार में व्यक्ति पूरे दिन एक उत्साह के साथ में भी रहता है, एक उमंग रहती है, किंतु जब वही उत्साह और उमंग हमारे कार्य क्षेत्र में आ जाए तब वहां पर भी नवीनता आने लगती है। घर में जब दीपावली के दिन रंगोली बनती है तो माताएं बहनें ये प्रयास करती है कि उसमें एक नवीनता लाई जाए। पिछली बार ऐसा था, इस बार कुछ और नया करेंगे। बच्चे भी उसी आधार पर चलते हैं। ड्रेसिंग सेंस में भी ऐसे ही डिफरेंसेस लेकर आए जाते हैं जो कुछ नयापन दिखाने वाले हों। तो हम अपनी संकल्प शक्ति के साथ में ये प्रयास ज़रूर करें कि अपने कामकाजी जीवन में किस तरह से हम नयापन लेकर आ सकते हैं, निराशाएं दूर दूर तक नहीं रहे, कुछ नए लक्ष्य संधान हो जीवन में और वहीं से खुद के कर्म को नए तरीके से आहूत करते चले जाएं।
आज गोवर्धन पूजा का त्योहार भी रहेगा, तो वहीं हम भी 15 नवंबर 2020 का dainik rashifal लेकर आप सभी के सम्मुख यहाँ हाजिर हुए हैं। चंद्रमा आज दोपहर के अंतराल के बाद से ही, यानी कि इसको समझ सकते हैं कि ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट की जो सुबह का अंतराल है, वहीं से चंद्रमा की स्थितियां वृश्चिक में प्रवेश कर जाएगी। शुक्र प्रधान तुला राशि से निकलकर मंगल प्रधान राशि में चंद्रमा प्रवेश करेंगे, तो वहीं सूर्यदेव भी आज वृश्चिक राशि में प्रवेश करने वाले रहेंगे। ये भी एक महत्वपूर्ण परिवर्तन है। सूर्यदेव नीचस्थ स्थितियों से निकलकर ग्रहों के सेनापति की राशि में प्रवेश कर रहे हैं। तो वहीं आज इस दिवस में विशाखा नक्षत्र की स्थितियां रहने वाली है। रविवार का दिवस विशेष है। कार्तिक मास कृष्ण पक्ष अपने पूर्णाहुत की ओर अग्रसर है और शुक्ल पक्ष शुरुआत की ओर है। हम भी शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ। व्यापारिक जीवन में आज भी आपको अपनी जिम्मेदारियों के साथ यदि चलना है तो ये स्मृतियों में रखिएगा कि सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट के पहले निर्णायक कामकाज पूर्ण कर लिए जाएं। संतान पक्ष के साथ में कोई भी चर्चा करनी है तो उस आधार पर सुबह का समय ज़्यादा अच्छा है। खर्चों के ऊपर नियंत्रण का प्रयास आप ज़रूर कीजिएगा। त्योहार का समाप्ति काल यहाँ साथ में है। हालांकि भैया दूज और गोवर्धन पूजा जैसा त्योहार अब साथ में चलने वाला रहेगा, किंतु फिर भी अब खर्चों के ऊपर नियंत्रण लगाकर चलें। विदेश में आप रह रहे हैं, अपने कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक प्रगति की ओर जाना चाहते हैं, तब भी ये समय सम्यक तौर के ऊपर आपको सपोर्ट करने वाला होगा। आप यहाँ पर अपने नौकरी पेशा जीवन से दूर हटकर व्यापारिक जीवन के बारे में सोचना चाहते हैं, घर परिवार के साथ में पूरी ही चर्चा हो चुकी है, वहां से आपको हामी मिल चुकी है, तो अब वैचारिक द्वंद्व से बाहर निकलकर अपने कार्य क्षेत्र में हम किस तरह से आगे बढ़ सकते हैं, इसके बारे में आप विचारशील रहिएगा। स्वास्थ्य में आज जो स्थितियां हैं वो बेहतर बनी हुई है, वहां कहीं भी दिक्कत और परेशानी नहीं है। वहीं वृषभ राशि, व्यापारिक जीवन में ये समय विशेष, जहां दूसरे लोग अभी तक भी त्योहार की रंगत के साथ में चल रहे हों, आप खुद को कर्मशील कीजिएगा, उसके परिणाम प्रभावी तौर पर साथ में जुड़ते चले जाएंगे। और वहीं किसी भी क्रिएटिव फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप रहा है तो वहां पर भी वृद्धि के प्रतिमान आपके लिए रहेंगे। आत्मविश्वास से लबरेज होकर किसी व्यक्ति विशेष से आप चर्चा करना चाहते हैं, जहां व्यापारिक संभावनाओं को खोज रहे हैं या फिर नौकरी पेशा जीवन में अनंत संभावना के द्वार की ओर आप जाना चाहते हैं, तब भी शुक्र प्रधान राशि के जातकों के लिए सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट के बाद का समय अति महत्वपूर्ण कहा जाएगा। संतान पक्ष के साथ में जुड़ाव बढ़ेगा, तो वहीं पूरे परिवार के साथ में बैठकर आप भूमि संबंधित किसी क्षेत्र विशेष में कोई निर्णय लेना चाहते हैं वहां पर भी आप तीव्रगामी होकर चलिएगा, रुकने की आवश्यकताएं नहीं है। पिछले कुछ महीनों का ऑब्जर्वेशन अपने साथ में लाना है। अवकाश का दिन है और यहां आपको लगता है कि एक बार एकांत में बैठेंगे और वो सारी ही संभावनाएं जानने का प्रयास करेंगे जहां से हम आगे बढ़ सकते हैं और गलतियां किस तरह से दूर हटाई जा सकती है। कलमबद्ध होकर चलिएगा जिससे कि हम और प्रिसाइज कैलकुलेशन के भीतर चलते चले जाएं। गृहस्थ जीवन का अपेक्षित सहयोग बना रहेगा और यहां पर भी आपके लिए कुछ खुशनुमा पल सामने निकल कर आते चले जाएंगे। कोई भी डाउटफुल अप्रोच नहीं है। ये बात आप ध्यान रखें कि लेखकीय कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव है, तब भी आपके लिए मेंटल प्रेशर की पोजीशन सामने रह सकती है। तो वहीं मिथुन राशि, सर्वप्रथम यहाँ स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत रहने की आवश्यकताएं हैं। सुबह के अंतराल के बाद से अपने खान पान के ऊपर आप नियंत्रण रखिएगा और वहीं पर आप किसी विशेष जगह जा रहे हैं, किसी से मुलाकात करने जा रहे हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखें और किस तरह से आप प्रिकॉशंस के साथ में चल सकते हैं, ये भी सावधानी रखने की आवश्यकताएं आपको रहेंगी। शिक्षा संबंधी अंतराल के साथ में आप चलते रहे हैं, ये दिन डिस्ट्रैक्शन ओरिएंटेड अप्रोच आपके लिए लेकर आएगा, किंतु त्योहारी समय है और यहाँ कुछ डिस्ट्रैक्शन साथ में रहते भी हैं, तो बहुत ज़्यादा विचलित होने की और घबराने की आवश्यकताएं नहीं है। विदेश संबंधी कार्यों में आज आपको बड़ी सफलता मिल सकती है, तो इसके लिए आपको प्रिपेयर रहना चाहिए। भाग्य का सहयोग सुबह सुबह बना रहेगा और उसके बाद में वहां थोड़ी सी कमी भी आपके सम्मुख आएगी। मानसिक सुख में कमी है, किंतु ये ध्यान रखें कि हम किस तरह से खुद के साथ में समय बिता सकते हैं, घर परिवार के साथ में जो समय बीत रहा है उसमें क्या मंत्रणा की जा सकती है, ये भी आवश्यक तौर के ऊपर अपने साथ आप जोड़ कर रखें। कम्युनिकेशन में कहीं पर भी रिएक्टिव होने का प्रयास आपको नहीं करना चाहिए, तो भावुक होकर कोई भी निर्णय यहां लेने से आप बचिएगा। रिसर्च संबंधी कामकाज के साथ में आपका जुड़ाव रहा है, तो यहां संध्या समय अंतराल के बाद आपके सामने कुछ अच्छी खबरें आने की एक तरह से गुंजाइशें रहेगी और आपको कहीं ना कहीं उसका स्वागत भी करना चाहिए। इसी समय में कुटुंबी जनों के साथ में छोटे-छोटे जो भी विवाद चल रहे थे उनसे एक दूरी बनाकर आप रखिएगा। वहीं यदि मैं कर्क राशि की चर्चा करता हूं तो सर्वप्रथम यहां आपके लिए उत्साह और उमंग से लबरेज है ये दिन। जिन लोगों के साथ में आप जुड़ना चाहते हैं उनसे जब भी आपकी निर्णायक तौर के ऊपर वार्तालाप होती है और आप उनको अपने ज्ञान, अपनी जानकारी के आधार पर प्रभावित कर पाते हैं, तो 60 से 70% कार्य तो आप वहीं पर पूर्ण कर चुके होते हैं। ये संभावित तौर के ऊपर स्थितियां आपके सम्मुख रहने वाली है।
एक निवेदन और भी कर रहा हूं कि ऋण संबंधी समस्याओं से आप ग्रसित होकर चल रहे थे, ये समय समाधान के स्तर की ओर आपको लेकर चल सकता है। अपने कामकाजी जीवन के अंदर समझौते की ओर नहीं जाएं। कोई व्यक्ति आपसे शत्रुवत संबंध रख रहा है किंतु आप वहां पर भी मधुर मुस्कुराहट बनाकर रखते हैं, उसी में सबसे बड़ी हमारी वजह है और इस बात को अपने साथ में लेकर चलें। वहीं शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में इस अवकाश के दिन भी आपको प्लानिंग करनी चाहिए अगले पूरे ही सप्ताह की कि कैसे आगे बढ़ा जा सकता है और किस तरह से कार्य को क्रियान्वयन की तरफ लेकर आया जा सकता है, कहां गलतियों से दूर रहना है और कहां प्रोएक्टिव रहकर चलना है। ये सब कुछ अपने भीतर आप समाहित करके चलिएगा। तो वहीं घर परिवार के साथ में ये डिस्कशन हो चुका कि नौकरी पेशा जीवन के साथ मैं फिर से एजुकेशन की ओर जाऊंगा, वैवाहिक जीवन में जाने के लिए मुझे थोड़े से समय की आवश्यकता है। ये सारी ही बातचीत निर्णायक स्तर के ऊपर हो चुकी है। तो अब उत्साह से अपने गोल की ओर आपको लग जाना चाहिए। सफलता की प्रतिध्वनि आपके लिए मौजूद रहेगी यहाँ। तो वहीं व्यापारिक जीवन में आज भी आपके लिए आकस्मिक धन लाभ की गुंजाइशें रहेंगी। जो अज्ञात भय बने हुए थे, जो रिश्तों के अंदर कहीं ना कहीं परेशानियां चल रही थी, उससे दूर हटकर आज जीवन आपको एक नया आयाम देता हुआ नजर आ रहा है। बिना रुके और बिना थके चलते चले जाइएगा। आप क्रिएटिव फील्ड के साथ में जुड़े हुए हैं तो मेजर चेंजेस की ओर बढ़ना भी आपके लिए बेहद शानदार है। आध्यात्मिक चिंतन जो विकसित हुआ है अब वो जीवन में आनंद का संचार करने वाला रहेगा। वहीं सिंह राशि, यहां पर आप आगे के समय के भय के साथ में खुद को बिल्कुल भी नहीं जोड़ें। अभी भी त्योहारी समय चल रहा है, अभी भी घर परिवार के साथ में एक माहौल की स्थितियां है वो आनंद के साथ में समाहित है। आप कल को लेकर आज का ये जो आनंद है उसको गौण करने वाले नहीं रहें। इस मंत्र को आप स्मृतियों में रखिएगा। तो वहीं भाग्य के साथ में संघर्ष बने हुए हैं। आपने कोई भी टास्क ओरिएंटेड अप्रोच में अपनी वर्कमैनशिप को आगे बढ़ाना है तो यहां आपको थोड़ी सी दुविधाएं मिल सकती है, इस बात को आप याद रखें। और वहीं पर भूमि संबंधित कामकाज में कोई बड़ा निर्णय आपको लेकर चलना है तब भी संभावित तौर के ऊपर यह समय आपके लिए खुशनुमा पल सामने लेकर आएगा, ये ध्यान रखिएगा। ऐसे कार्य प्रयोजन की ओर आप जा सकते हैं। वहीं पर सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कार्य क्षेत्र में आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप रहा है तो आप यहां पर बड़े निर्णय यदि लेते हैं तो खुद के लिए एक अच्छी पोजीशन को क्रिएट करने वाले होंगे।
पिता के साथ आप कामकाज में जुड़ना चाहते हैं, नौकरी पेशा जीवन में थे, फ्रस्ट्रेशन है, पिता का व्यवसाय भी ठीक ठाक स्थितियों के अंदर चल रहा है, उनको कहना है कि मैं कुछ नए आइडियाज इन्फ्यूज करना चाहता हूं, इस बिजनेस के अंदर आना चाहता हूं, भावी संभावनाएं मैं यहां पर देख रहा हूं, आपकी भी बढ़ती हुई उम्र है, मुझे जुड़ना है यहां अपने घर परिवार से। जब मन के भीतर की भावनाएं एक क्रिस्टल क्लियर अप्रोच में घर परिवार तक पहुंचती है तो आप समाधान के साथ में जाने वाले होते हैं। जोखिम उस समय जोखिम नहीं रह जाता जब आपका व्यक्तिगत अनुभव लगातार उस कार्य क्षेत्र के साथ में जुड़ा हुआ है। और सूर्य प्रधान राशि के जातकों के लिए ऐसी ही संभावनाएं सामने नजर आएंगी। अस्थि विकार जैसी परेशानियों से आप ग्रसित रहे थे तो वहां पर भी आपके लिए सॉल्यूशन प्राप्त होता चला जाएगा। वहीं कन्या राशि की यदि मैं चर्चा करूं तो आप देखें कि त्योहार के फौरन बाद में कई बार हमारे लिए कुछ ऑफर्स निकल कर आते हैं, तो आपके लिए ऐसे ऑफर्स स्वागत योग्य रहेंगे जहां पर भले ही हमको रेस्पॉन्सिबिलिटी अधिक मिल रही हो, फाइनेंशियल गेन नहीं हो, हमको बढ़ जाना चाहिए क्योंकि यहां एक स्थिरता रहेगी आपके लिए। दूसरे आधार पर आध्यात्मिक चिंतन मौजूद है, कम्युनिकेशन के अंदर एक अलग तरीके का अधिकार आप लेकर चल रहे हैं। किसी भी व्यक्ति से आप संवाद करते हैं, उसको प्रभावित करते हैं, अपने साथ में जोड़ते हैं, जोड़कर जीवन के अंदर एक नया दृष्टिकोण रखने वाले होते हैं। तो बुध प्रधान राशि के जातकों के लिए ऐसी सारी ही संभावनाएं सामने नजर आने वाली रहेंगी। माता और पिता के साथ संबंधों में कहीं पर भी परेशानियां निकल कर आ रही थी, ये समय वहां पर भी आपको समाधान के साथ में लेकर चलने वाला होगा। कहीं पर भी चिंतित होने की आवश्यकताएं आपको नहीं है। किंतु मस्क्यूलर पेन का और साथ ही साथ में जो रक्त संबंधी विकार होते हैं उनका इस दिवस में 15 नवंबर के दिन आपको विशेष ध्यान रखना होगा। सूर्यदेव की जो स्थितियां परिवर्तित हो रही है वो भी कहीं ना कहीं आपके लिए एक सहयोग का आयाम बनाती चली जाएगी। किसी रिलेशन के साथ में आप चल रहे थे, घर परिवार के साथ में है, किंतु कुछ समय उस रिलेशन को भी आप जरूर दीजिएगा, बातचीत होती रहे, मन के भीतर के जो ख्याल हैं वो वहां तक पहुंचते रहें, ये प्रयास आपको करना चाहिए जिससे कि पूरी ही संपूर्णता आपके साथ में बनी रहे। वहीं तुला राशि, सर्वप्रथम ये समय अंतराल आपके लिए धनागमन की संभावित स्थितियों को लगातार दर्शाता चला जा रहा है। फाइनेंशियल गेन आज भी मौजूद है। नौकरी पेशा जीवन के अंदर हम एक बार आत्ममंथन के साथ में चलना चाहते हैं कि परेशानियों के सिरे क्या है, कहां पर हम खुद को सुलझाने की ओर जा सकते हैं। ये सारे ही मननशीलता के एक तरह से आशय हैं जिनको आप साथ में रखिएगा। और वहीं एक निवेदन और भी करूंगा, कुटुंबी जनों के साथ में कोई भी विवाद चल रहा था उसको सुलझाने की ओर भी आप जा सकते हैं। यहीं पर आप किसी मेजर चेंज की ओर जाने वाले थे और एक बार आपको अपने परामर्शदाताओं से सलाह की आवश्यकता थी। ये समय आपके सामने है, इसको बहुत अच्छे से यूटिलाइज करते चले जाइएगा। और वहीं पुरानी स्मृतियों में थोड़ी देर के लिए घर परिवार के साथ में खो जाना भी कई बार उत्तम होता है। तुला राशि के जातकों को उन भावनाओं के साथ में भी जरूर चलना चाहिए। आप अपने लिए नौकरी पेशा जीवन से अब व्यापारिक जीवन की शुरुआत करना चाहते हैं। एक अंकुरण मन के भीतर हो चुका है, अब उसके ऊपर कार्य करना है। आप उस आइडिया को कहीं पर भी छोड़े नहीं, लगातार उसके पीछे लगे रहें। सफलता अवश्यंभावी तौर के ऊपर सामने आएंगी और आज के प्रयास आपको एक नया विश्वास देने वाले रहेंगे। एग्जीक्यूशन के पहले प्लानिंग बहुत महत्वपूर्ण होती है और वो दिन आज आपके लिए यहाँ पर मौजूद है। तो वहीं वृश्चिक राशि, मंगल प्रधान राशि के जातकों के लिए ये समय सुबह के अंतराल के बाद से एक नई ऊर्जा लेकर आएगा। जिस खोए हुए आत्मविश्वास की वजह से आप परेशान थे, वहीं से आप फिर से बाउंस बैक करेंगे। जो आप योजनाएं बना रहे थे 2 से 3 दिन में इस त्योहारी समय में वो सफल नहीं हो पाई थी, किंतु आज भी उसके सकारात्मक परिणाम आपके सामने आने की पूरी पूरी उम्मीद बनी हुई है। इस बात को आप अपने साथ सहेज कर रखिएगा। गृहस्थ जीवन में भी जो अटके हुए मामले थे, जो मन मुटाव की स्थितियां थी, वहां से भी आप खुद को फिर से दूर हटाकर एक नए जुड़ाव की ओर लेकर चलने वाले होंगे। ये बात आप ध्यान रखें। तो वहीं क्षमताओं के साथ में कोई भी कामकाज जुड़ा हुआ है, व्यवहारिक दृष्टिकोण से वहां पर भी आपके लिए वृद्धि के संकेत रहेंगे। भाग्य के साथ में पूरा पूरा सहयोग और वहीं आपके व्यक्तिगत जीवन में पराक्रम में वृद्धि, घर परिवार का जो जुड़ाव है वो आपको ये कहेगा कि नहीं, जो कामकाज हम कर रहे हैं वहां लगे रहते हैं और सफलता लेकर आएंगे। भूमि संबंधित किसी भी कार्य का आपको निर्णय लेना है पूरे ही घर परिवार के साथ में, तो ऐसी स्थितियों की ओर भी बढ़ा जा सकता है। वहीं धनु राशि की यदि मैं चर्चा करूं तो जो लाभ की स्थितियां बनी हुई थी अब वो थोड़े से ठहराव की ओर आएगी। व्यापारिक जीवन में बड़े निर्णय टालने का प्रयास कीजिएगा। शत्रु यहां पर हावी नहीं हो, अपनी इग्नोरेंस की पावर को कहीं पर भी आप एक तरह से हावी नहीं होने दें। कई बार हम कोई व्यक्ति की एक तरह से जो कार्यशैली होती है और वो विद्रोही कार्यशैली होती है उसको टालने वाले होते हैं, इग्नोर करते हैं। ऐसी पोजीशंस को इग्नोर नहीं करें, अपनी कॉन्शियस अप्रोच के साथ में आप बने रहें। ब्रोकरेज और कमीशनिंग संबंधी कामकाज है वो आज आपको यहाँ पर सफलता ले सकता है। तो वहीं शेयर मार्केट संबंधी कार्य क्षेत्र की आपको प्लानिंग करनी है अगले पूरे ही सप्ताह की, तो ये अवकाश का दिन बहुत अधिक महत्वपूर्ण कहा जा सकता है।
नौकरी से व्यापार की ओर शिफ्ट हो रहे हैं, तो हमको किस तरह के मानस के साथ में चलना होगा, हमें किस तरह से रिस्क कैलकुलेटिव अप्रोच रखनी है, ये सारे ही मंतव्य अपने मन के भीतर स्पष्ट करते हुए चलें। और वहीं जो रोग संबंधी स्थितियां आपको लंबे समय से सता रही थी, वहां पर भी समाधान का प्रखर स्तर मौजूद रहने वाला है। मकर राशि, सर्वप्रथम यहां आपके लिए सर्वांगीण लाभ बढ़ता चला जाएगा, ये एक प्रमुख आधार आपके लिए बना हुआ है। और वहीं पर जो आप खुद को पूरे तरीके से सक्रिय करके चल रहे थे, उसी सक्रियता का आज फलाफल आपको सामने मिलेगा। इसी समय अंतराल के अंदर सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज में खुद को एक नई वृद्धि की ओर आप लेकर जाएंगे। मेडिको हैं या फिर फार्मास्यूटिकल फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव और हस्तक्षेप रहा है, तब भी इस समय के साथ में आपके लिए पॉजिटिव इंडिकेशंस बने रहेंगे। किसी भी रिलेशन के साथ में आप चल रहे थे, कुछ खुशनुमा पल उस रिश्ते के साथ में आपको मिले हैं और अब आप उस रिश्ते को घर परिवार के सामने रखना चाहते हैं, तब ऐसे निर्णय लेना भी आपके लिए हित कर रहेगा। जोखिम जोखिम नहीं होकर संभावनाओं का एक दृश्यमान स्तर है, उसके साथ में चलिएगा। और वहीं ये भी निवेदन करूंगा कि जो भी लोग अपने घर परिवार से दूर रह रहे हैं, अपने घर परिवार के साथ तकनीक से जुड़कर भी कोई बातचीत आगे बढ़ाई जा सके या फिर उनसे जुड़ा रहा जा सके, ये प्रयास जरूर कीजिएगा। कई बार व्यक्ति कहता है कि पहली दिवाली है जब मैं घर से दूर रहा, और निराशाओं के साथ में कहता है। कई बार व्यक्ति कहता है कि न जाने कितनी दिवालियां घर परिवार के साथ में बीती, आज एक ही दिवाली आई है, वहां मैं घर से दूर हूं, कोई बात नहीं, फिर से जुड़ाव की ओर जरूर जाऊंगा। ये दोनों ही आशय जीवन के भ्रम को स्पष्ट करने वाले होते हैं। वहीं कुंभ राशि, यहां आपके लिए त्योहारिक समय अंतराल में ही कामकाजी जीवन की भागदौड़ निकल कर आएगी और उससे खुद को कहीं पर भी संकुचित नहीं करें। आलस्य जीवन में कहीं पर भी प्रवेश करने वाला नहीं रहे, इस बात पर आप गौर कीजिएगा। तो वहीं पर हम इस समय के अंदर कोई भी रूठा हुआ रिश्ता है उसको फिर से मनाने का प्रयास जरूर करें। मन के भीतर ये मंतव्य भी स्पष्ट रहने वाले हों। भूमि संबंधित कार्य क्षेत्र में आज आप रुक कर चलिएगा और वहीं टेक्नोलॉजी संबंधी किसी भी पोजीशन के अंदर आप फिर से एजुकेशन की ओर जाना चाहते हैं, समय संभावनाएं बेहतर दिखा रहा है, उस ओर जरूर आपको गमनशील रहना चाहिए। तो वहीं मीन राशि, सर्वप्रथम जो निराशाएं आपके भीतर बनी हुई थी उससे आप दूर होंगे। यहां आशा के दीपक प्रज्वलित होंगे। घर परिवार के साथ में जो समय बीत रहा है आपको फिर से नव ऊर्जा के साथ में लेकर चलने वाला होगा।
आध्यात्मिक चिंतन विकसित होता चला जाएगा। कहीं पर भी दूरी की स्थितियां वहां नहीं है, तो वहीं जो पुराने रोग सता रहे थे वहां पर भी रिलीफ की पोजीशंस आपके लिए बनी रहेगी। एक और निवेदन मैं कर रहा हूं कि आपको घर परिवार से किसी बात की हामी चाहिए, हम कितना विनम्र होकर अपनी बात रख सकते हैं, वहीं से आपके लिए सफलता की पूरी ही कुंजी सामने आने वाली रहेगी। एक और निवेदन है कि आप अपने लिए जो किसी कामकाज की प्लानिंग कर रहे हैं उसके अंदर और ज्यादा प्रिसाइज होने का प्रयास जरूर कीजिएगा। आध्यात्मिक चिंतन की स्थितियां निरंतर पनपती चली जा रही है। तो ये था 15 नवंबर 2020 का dainik rashifal. हम ऐसी ही चर्चाओं के साथ हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः शुभकामनाएं।